भरपूर लाभ प्राप्ति की स्थिति, लेकिन संघर्ष से होगी उन्नति। सकारात्मक विचारों से अपने जीवन में नई ऊर्जा निर्माण करें। सकारात्मकता अपनी सभी परेशानियों पर समाधान प्राप्त करने का अमोघ अस्त्र है। इस बात को तुला राशि के सभी जातकों ने इस महीने मुख्य रूप से ध्यान में लेना चाहिए। सकारात्मक विचार इस काल में आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम सितंबर 2024 महीने के राशि भविष्य को समझ रहे हैं। आज हम तुला राशि के जातकों के लिए ये महीना कैसा रहेगा, इस पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। विभिन्न दृष्टिकोण से इस महीने के ग्रह स्थिति का हम शास्त्रोक्त विश्लेषण करने वाले हैं। साथ ही वीडियो के अंत में मैं आपको इस महीने करने वाला विशेष उपाय भी बताने वाली हूँ, इसीलिए वीडियो को अंत तक देखना न भूलें। व्यक्तित्व की दृष्टि से जब हम विचार करते हैं तो राशि स्वामी की स्थिति महत्वपूर्ण होती है। तुला राशि के स्वामी शुक्रदेव की यात्रा आपके व्यय स्थान से शुरू है। विशेष बात है कि वे नीच अवस्था में है। उससे भी महत्वपूर्ण बात है कि उनकी यात्रा आध्यात्मिकता के कारक केतु ग्रह के साथ शुरू है। ऐसी नकारात्मक स्थिति में आपको अपनी सकारात्मकता बनाए रखनी है, उससे नई ऊर्जा निर्माण करनी है और अपना व्यक्तित्व कर्तृत्व से समृद्ध करना है। इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में ले। धन परिवार वाणी की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के लिए मंगल देव की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वे आपके धनेश हैं। मंगल देव इस काल में आपके भाग्य स्थान में विराजमान है, जिस कारण भाग्य से धन प्राप्त होने के योग आपके लिए निर्माण होंगे। विशेष बात है कि वहाँ पर उन्होंने केंद्र त्रिकोण राजयोग भी बनाया है, जो शुभ स्थिति कही जा सकती है। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये महीना आपके लिए लाभकारी कहा जा सकता है, इसलिए आपने उसका पूरा उपयोग करना चाहिए। पराक्रम एवं परिश्रम की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के लिए देवगुरु बृहस्पति की स्थिति महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि वह आपके परिश्रमेश है। गुरुदेव इस काल में आपके अष्टम स्थान में विराजमान है। परिश्रम करते समय विभिन्न बाधाएं निर्माण होने के योग आपके लिए निर्माण हुए हैं। वैसी संभावना आपके लिए निर्माण होगी, लेकिन आप अपनी इच्छा शक्ति से, सकारात्मक विचारों से उन बाधाओं को पार करते हुए लगातार उन्नति करने वाले हैं।
वास्तु, वाहन, भूमि, सुख शांति की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए इस काल में सकारात्मक योग निर्माण हुए हैं, ऐसा हम कह सकते हैं। वास्तु वाहन के सकारात्मक योग आपके लिए निर्माण हुए हैं, इसलिए जो जातक नई वास्तु या वाहन का स्वप्न देख रहे हैं, उस दृष्टि से आपकी योजना बनी है। इस काल में उन्होंने अपने प्रयास बढ़ाने चाहिए, उसमें आपको सफलता प्राप्त होगी। इसके अलावा वास्तु का नवीनीकरण करना, नया फर्नीचर लेना, ये चीज़ें भी जातक कर सकते हैं। संक्षेप में इन सभी दृष्टियों से ये काल आपके लिए सकारात्मक एवं शुभ कहा जा सकता है। पूरा उपयोग करें। शिक्षा, संतति, प्रणय की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के जातक पढ़ाई में बड़ा परिश्रम करने वाले हैं। पढ़ाई के उद्देश्य से घर से दूर जाने की संभावना है, उस पर बड़ा खर्च होने वाला है। विशेष बात है कि घर से दूर जाने पर आपका मन घर पर लगा रहेगा, जिसे हम होम सिकनेस कहते हैं। वह आपको लग सकती है, लेकिन आप अपना पूरा ध्यान पढ़ाई पर केंद्रित करें, ये सलाह दी जाती है। विवाह की दृष्टि से विचार करें तो इस काल में विवाह जुड़ने के योग नहीं है, लेकिन आपके जीवन में नए मित्र आ सकते हैं। स्वास्थ्य, कर्ज, प्रतिस्पर्धी शत्रुओं की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों के लिए ये महीना थोड़े परेशानी का कहा जा सकता है, जिस कारण इस काल में अपने स्वास्थ्य का उचित ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक रहेगा। नकारात्मक विचारों से भी कभी-कभी स्वास्थ्य संबंधित परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सकारात्मक विचार तो मनुष्य शीघ्रता से अच्छा होता है, इस बात को मुख्य रूप से ध्यान में ले। जिन्हें कर्जे की आवश्यकता है उन्हें वह प्राप्त होगा। शत्रु स्वयं पीछे हट जाएंगे। केवल आप अपने स्वास्थ्य का, विचारों का उचित ध्यान रखें, ये सलाह दी जाती है। नौकरी एवं व्यवसाय की दृष्टि से विचार करें तो जो तुला जातक नौकरी कर रहे हैं उनके लिए काल थोड़ा बाधाओं का, अतिरिक्त परिश्रम का, लेकिन सफलता देने वाला रहेगा। तो व्यावसायिक तुला जातकों के लिए ये काल भाग्य का, भाग्य से लाभ का रहेगा। आप नौकरी करने वाले हो, व्यावसायिक हो, इस महीने आपको लाभ के अवसर निश्चित रूप से प्राप्त होंगे। इस काल का पूरा उपयोग करें। भाग्य एवं शुभ संकेत की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के लिए ये महीना कई शुभ संकेतों से परिपूर्ण भरा है। उसमें मुख्य रूप से कहा जाए तो लाभेश का लाभ स्थान में होना बड़ा शुभ संकेत कहा जा सकता है। पंचमेश अर्थात त्रिकोण का स्वामी भी पंचम स्थान में होना बड़ा शुभ संकेत है। साथ ही सप्तमेश भाग्य स्थान पर आए हैं, उन्होंने केंद्र त्रिकोण राजयोग बनाया है।
ऐसे कई शुभ संकेतों से ये महीना आपके लिए परिपूर्ण भरा है। उनसे आपको शुभ प्रभाव प्राप्त होने वाले हैं। इस काल का सदुपयोग करें। कर्म की दृष्टि से विचार करें तो तुला राशि के भाग्येश कर्म स्थान में विराजमान है, जिसे हम सकारात्मक स्थिति कह सकते हैं। जिस कारण आप जितना अधिक कर्म करेंगे उतना ही आपका भाग्य सकारात्मक होगा। इसलिए इस काल में अपना पूरा ध्यान कर्म पर केंद्रित करना चाहिए। अधिक से अधिक कर्म करने का प्रयास करें, वह लाभकारी रहेगा। लाभ की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष नियमों के अनुसार लाभ स्थान में आने वाला हर ग्रह लाभ देने के लिए वहाँ पर आता है। विशेष बात है कि इस महीने आपके लाभेश लाभ स्थान में विराजमान है, जिस कारण लाभ के विभिन्न अवसर आपके लिए निर्माण होने वाले हैं। उनका पूरा उपयोग करना चाहिए ताकि अधिक से अधिक लाभ आपको प्राप्त हो सके। व्यय एवं परदेश गमन की दृष्टि से विचार करें तो तुला जातकों को इस महीने अपने स्वयं के लिए, परिवार के किसी सदस्य के लिए हॉस्पिटल का खर्च करना पड़ेगा, जिस कारण आप थोड़े निराश भी हो सकते हैं। उसे दूर करने के लिए आप कुछ शॉपिंग कर सकते हैं या यात्रा पर जा सकते हैं। ऐसी संभावना आपकी कुंडली में निर्माण हुई है, इसलिए वैसी मानसिकता पहले से ही बना ले, आगे बढ़े। जीवन सुख दुख और उतार चढ़ाव से भरा होता है। कोई भी व्यक्ति संपूर्ण सुखी या संपूर्ण दुखी हो नहीं सकता। उस अनुसार हर दिन सभी के लिए समान हो नहीं सकता। महीने के कुछ दिन सुख, समाधान, सफलता लेकर आते हैं तो कुछ दिन संघर्ष, कठिनाइयाँ और तनाव से भरे होते हैं। इस दृष्टि से तुला जातकों के लिए 9, 18 और 22 ये दिन सुखदायक एवं शुभ रहेंगे। साथ ही 6, 16 और 24 अशुभ तथा तनावपूर्ण रहेंगे। इन दिनों में आप कठिनाइयों, बाधाओं और समस्याओं का अनुभव करेंगे तो ये मानसिकता बना ले, आगे बढ़े। उपायों की दृष्टि से विचार करें तो ज्योतिष में अत्यंत छोटे-छोटे लेकिन बड़ा परिणाम करने वाले उपाय बताए गए हैं। अशुभ चीज़ों की अशुभता कम करने का, शुभ चीज़ों की शुभता बढ़ाने का उनमें सामर्थ्य होता है। उस अनुसार सितंबर महीने का विचार करें तो इस काल में तुला राशि के जातकों ने सफ़ेद वस्त्र, चावल, घी, चीनी जैसी चीज़ें किसी कन्या को दान करनी चाहिए। ऐसा करने से कुंडली का शुक्र मजबूत होता है। ये उपाय अवश्य करें।
इस प्रकार मेष से लेकर मीन तक हर राशि के लिए सितंबर 2024 कैसा रहेगा ये समझने के लिए हमने 12 वीडियो आपके इस चैनल पर अपलोड किया है किए हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में जय ज्योतिष लिखना ना भूलें। धन्यवाद। शुभम भवतु। हर हर ज्योतिष, घर घर ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।